गैज हम अमरे day to day life में इस प्रकर की sentences की बहुत यूज करते हैं जहां पर हम कहते हैं कि एक बात बोलू मेरा वहाँ जाने का मन नहीं है एक बात बोलू तुमें अपनी गलती भी माननी चाहिए एक बात को हूँ उस पर इतना भरोसा मत करो गैज इस प्रकर की sentences को हम हिंदी में तो बड़ी आसानी से बोल लेते हैं बड़ इस इंग्लिस में कैसे कहेंगे इसके लिए कौशी ट्रिक्चर की यूज करेंगे आज कि इस बीजी में हम सिटने बाले हैं आपने नोटिस कियोंग कि इन साबिस sentences में एक चीज़ को मनें वहें एक बात बोलू या फिर एक बात को हूँ इन दोनों का sentence एक ही होता है बट कहने का फरक होता है इसके लिए में इंग्लिस में phrases करते हैं डू आई से बान थिंग डू आई से बान थिंग चलिए इसका complete structure दिख लेते हैं structure में पहले मेरा महा जाने का मन नहीं है do I say one thing I am not in a mood to go there do I say one thing I am not in a mood to go there एक बात को हूँ उस पर इतना भरोशा मत करू do I say one thing don't trust him so much do I say one thing don't trust him so much एक बात बोलू वो अपनी जगह पर सही है do I say one thing she is right in her place do I say one thing she is right in her place एक बात बोलू वहां मुझ जाओ do I say one thing don't go there do I say one thing don't go there एक बात को हूँ हमें उसकी मदद करनी चाहें do I say one thing we should help him एक बात बोलू तुम्हें अपनी गलती भी माननी चाहें do I say one thing you should admit your mistake to एक बात बोलू यह सब सही नहीं है do I say one thing all this is not right एक बात बोलू अब सबको सच बता दू do I say one thing tell everyone the truth now एक बात को उस पर इतना भरुसा मत करो एक बात को तुम उसके साथ गलत कर रहे हो do I say one thing you are doing wrong with him do I say one thing you are doing wrong with him